Hello everyone, this is Seema and I welcome you all in Civil Academy YouTube channel. आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है civil academy के यूट्यूब चैनल पर। तो चलिए शुरू करते हैं। आज से हम स्टार्ट करने वाले हैं ये जो आपका लेखपाल की वैकेंसीज निकली हैं। आप सभी को पता होगा लेखपाल की लगभग 8000 से भी ऊपर 8850 के आसपास वैकेंसी निकली है और इन वैकेंसी के लिए हम अपने YouTube channel पर लेकर आए हैं आप लोगों के लिए लेखपाल से रिलेटेड क्वेश्चंस जो हम बहुत ज़्यादा प्रैक्टिस करेंगे और साथ ही साथ उसके हम आंसर्स भी मार्क करेंगे और आंसर्स के साथ साथ जुड़े हुए एक्सप्लेनेशंस को भी मैं आपको सॉल्व कराऊंगी। ठीक है, तो पूरी फ्री में आपकी तैयारी हो जाएगी लेखपाल की। और एक बात आप मान के चलिए, पेपर लगभग कब तक होगा लेखपाल का? अप्रैल के आसपास तक, क्योंकि देखो मार्च तक तो चुनाव ही है, चुनाव के बाद फिर उनका डिक्लेरेशन, फिर शपथ, ये सब होने से अप्रैल के आसपास तक है कि आपका पेपर लेखपाल का होगा। तब तक बढ़िया से तैयारी करेंगे बिल्कुल, और civil academy के चैनल से जुड़े रहेंगे और तैयारी अपनी करते रहेंगे। ठीक, अब देखो जो लेखपाल का पेपर है, चार उसमें आपके सेक्शन है। ठीक है, 25-25 क्वेश्चन आएंगे हर सेक्शन से, जिसमें एक सेक्शन है आपका हिंदी और एक सेक्शन है आपका उसमें Gram Vikas. दो सेक्शन ही हो गए, एक हिंदी हो गया, एक Gram Vikas हो गया। 25-25 क्वेश्चन आएंगे। तो मैं आपके लिए लेकर आई हूँ इन 25 क्वेश्चन के लिए जो कि हिंदी के हैं वो, और जो 25 क्वेश्चन हैं Gram Vikas के, उनके लिए हम डेली मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस करेंगे। बहुत सारे क्वेश्चंस करेंगे, प्रैक्टिस करेंगे और उससे रिलेटेड जो भी इंफॉर्मेशन है, यानी एक क्वेश्चन के आंसर में मैं आपके चार क्वेश्चन तैयार करा दूंगी। इस तरीके से हम प्रैक्टिस करेंगे। बस आप जुड़े रहेंगे civil academy के इस नए इनिशिएटिव के साथ में। तो आज शुरू करते हैं हम बिना किसी देर के, और सबसे पहला क्वेश्चन आपके सामने जो आ रहा है वो लाऊं उससे पहले एक ज़रूरी जानकारी जो आप लोगों को दे दूं, बहुत इंपॉर्टेंट है आपके लिए। मैं तो क्वेश्चन करा के चली जाऊंगी, आपको टेलीग्राम ग्रुप ज़रूर से ज्वाइन करना है भाई। ये जो टेलीग्राम ग्रुप है इसको ज्वाइन करना है, क्योंकि जो भी मैं क्वेश्चन कराऊंगी उसके पीडीएफ की भी तो ज़रूरत पड़ेगी, पढ़ना होगा, अपना आराम से रिवीजन करना होगा, कहाँ पे करेंगे, तो पीडीएफ के लिए ये टेलीग्राम ग्रुप ज़रूर से ज्वाइन कर लीजिएगा आप civil academy का, जिससे कि जो भी क्वेश्चन मैं आपको कराऊं उसके पीडीएफ्स आपको सारे यहाँ पर अवेलेबल हो जाए। ठीक है, अब बिल्कुल भी देर नहीं करूंगी, पहला क्वेश्चन आपके सामने डाल रही हूँ और इस आशा का और इस उम्मीद के साथ में डाल रही हूँ कि आप लोगों ने भी थोड़ी बहुत तैयारी की होगी और इसका सही आंसर मुझे कमेंट सेक्शन में जल्दी ही बताएंगे। मेरे बताने से पहले आप लोग बता देंगे, इतना मैं जान लूँ। ठीक है, चलो पहला क्वेश्चन है, जमाबंदी का नवीनीकरण कितने वर्षों में किया जाता है? जो लोग भी लेखपाल की तैयारी कर रहे हैं उन्हें पता होगा कि लेखपाल मेनली करता क्या है, क्या काम होता है लेखपाल का, या दूसरे शब्दों में मैं कहूँ तो पटवारी का क्या काम होता है। तो वही लेखपाल यानी लेख वगैरह रखता है, जो भी भूमि से रिलेटेड जितने भी ब्यौरा होता है गांव के क्षेत्र में उसको रखता है आपका लेखपाल। ठीक, अब क्वेश्चन पूछा गया है कि जो जमाबंदी का नवीनीकरण है वो कितने वर्षों में किया जाता है। पहले क्वेश्चन पे फोकस करेंगे, आंसर के साथ में आपको इससे रिलेटेड 3-4 बातें भी बताने वाली हूँ। ठीक है, चलो जल्दी बताओ आंसर। बिल्कुल 4 वर्ष होता है इसके नवीनीकरण करने का, आपका 4 वर्ष के अंतर्गत किया जाता है, 4 वर्ष के बाद किया जाता है जमाबंदी का नवीनीकरण, यानी न्यू जो फिर से पुनः लिखना कितने वर्षों में किया जाता है जमाबंदी का, तो 4 वर्षों में। अब सवाल यहाँ पे उठता है भैया ये जमाबंदी होती क्या है, क्या होती है, भला क्या है ये जमाबंदी? देखो मैं बताती हूँ क्या होती है जमाबंदी। जमाबंदी होता है आपका एक तरीके का रजिस्टर, या मान लें हम इसे एक तरीके का खाता मान लें या एक तरीके का रजिस्टर मान सकते हैं, जिसमें क्या लिखता है लेखपाल, क्या लिखता है पटवारी, उसके अंदर जितनी भी एक किसान के पास में जमीन है, उसके स्वामित्व की जितनी भी जमीन है, कृषि की जो जमीन है किसान के पास में, उसे लिखा जाता है जमाबंदी के अंतर्गत। और हर 4 साल के बाद में इसका नवीनीकरण होता है। किसका? जमाबंदी का। जमाबंदी क्या है? एक विवरण है, एक रजिस्टर मान लो, एक आप डॉक्यूमेंट मान सकते हो, जिसके अंतर्गत किसान की जो टोटल भूमि है एक पर्टिकुलर स्वामित्व की उस किसान के पास में, तो अलग अलग किसानों का सबका अलग अलग लिखा जाता है और हर 4 साल बाद इसका नवीनीकरण किया जाता है, यानी पुनः इसको लिखा जाता है। किसी की जमीन किसी और के पास में चली गई होगी, आपस में बंटवारा हो गया होगा, तो अब स्वामित्व क्या हुआ, बदल गया ना। एक किसान के 4 बेटे थे, अब चारों के बीच में जमीन चली गई, तो सबका स्वामित्व अलग अलग हो गया, तो इसलिए हर 4 साल में इसको नवीनीकृत किया जाता है। ध्यान रखेंगे, जमाबंदी का नवीनीकरण कितने वर्ष में किया जाता है? 4 वर्ष में किया जाता है। ठीक, चलो दूसरा क्वेश्चन, जल्दी आंसर करो फटाफट, मेरे बोलने से पहले आंसर करो कमेंट सेक्शन में। पहला क्वेश्चन। दूसरा है आपका, लेखपाल का उल्लेख किस अधिनियम की धारा में? ऐसे ना सवाल जरूर पूछे जाते हैं। अधिनियम की धारा, किस वर्ष में यह अधिनियम आया है ना, कितने बार इसे सुधारा जा चुका है, ऐसे सवाल बहुत पूछे जाते हैं। और वन लाइन में आपको इसका आंसर बस याद कर लेना है। तो लेखपाल का उल्लेख किस अधिनियम की धारा में है, जल्दी बताएंगे। बिल्कुल सही, पहला ए, उत्तर प्रदेश का जो भू राजस्व अधिनियम है, कौन सा? 1901, इसकी धारा 23 में है आपका लेखपाल का उल्लेख। तो लेखपाल का उल्लेख किसके बारे में? लेखपाल शब्द के बारे में। एक लेखपाल होगा जो भूमि के सारे रिकॉर्ड्स जो होगा वो रखेगा। इसकी बात किस अधिनियम में कही गई है? उत्तर प्रदेश भू राजस्व अधिनियम 1901 की धारा 23। धारा भी याद रखोगे, धारा 23 के अंतर्गत कही गई है। अब मुझे एक बात यहाँ पर ये बता दो, खतौनी, अभी आगे आएगा, मैं आपको बताऊंगी, एक खतौनी होता है, एक खसरा होता है। खतौनी कौन सी धारा के अंतर्गत आता है ये बताओ जरा कमेंट सेक्शन में, अगर किसी को पता है खतौनी कौन सी धारा के अंतर्गत आता है, अगर किसी को पता है कौन सी धारा में वर्णित है खतौनी। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 3, ये मुझे बताना कमेंट सेक्शन में, ठीक है। मैं तीसरे पे चाह रही हूँ, आप लोग मुझे इसको बताना। उत्तर प्रदेश में लेखपाल सेवा नियमावली, यानी लेखपाल की सेवाएं कैसी होंगी, इसके लिए कुछ नियम बनाए जाएंगे ना, कुछ नियम कुछ कानून बनाए जाएंगे, जिन नियमों के अंतर्गत लेखपाल से सेवाएं ली जाएंगी या लेखपाल काम करेगा, वो कब बनी हमें बताना है, वो बनी कब, ईयर बतानी है यहाँ पे आपको। बिल्कुल सही, 2006, A is the correct answer. तो 2006 में, वर्ष 2006 में लेखपाल की सेवा की जो नियमावली है उनको बनाया गया था उत्तर प्रदेश की सरकार के द्वारा। अब यहाँ पर ये बात भी ध्यान रख लेना, एक देख लेना किसकी सरकार थी उस समय, गवर्नमेंट किसकी चल रही थी जब ये नियमावली बनी थी। आपसे हो सकता है पूछ ले दूसरा क्वेश्चन ये कि किसके कार्यकाल में, किस मुख्यमंत्री के कार्यकाल में उत्तर प्रदेश में लेखपाल सेवा नियमावली बनी थी। 2006 में देखना किसकी सरकार थी, मुख्यमंत्री कौन थे। मैं आप पर छोड़ रही हूँ, मैं नहीं बता रही, सारे आंसर मैंने थोड़ी ना बताने, कुछ आप भी बताएंगे, ठीक। 2006 में बनी थी सरकार, देख करके आप बताएंगे कमेंट सेक्शन में कि कब किसकी सरकार थी, ठीक है। अब आ जाते हैं खसरा, बहुत इंपॉर्टेंट टर्म है। खसरे में कुल कितने खाने होते हैं? खसरा क्या है? एक तरीके का डॉक्यूमेंट है, ये भी एक तरीके का क्या है, डॉक्यूमेंट है। खतौनी भी क्या है, एक तरीके का डॉक्यूमेंट है। इन दोनों को मिलाकर के क्या कहते हैं, इन दोनों को मिलाकर के बोलते हैं अधिकार अभिलेख। इन दोनों को सम्मिलित रूप से क्या कहते हैं, अधिकार अभिलेख कहते हैं। अब जो खसरा और खतौनी है, तो खसरे में कितने खाने होते हैं, ऐसे कॉलम बने होते हैं दरअसल। जैसे हम अपनी फाइल बनाते हैं ना, एक्सेल शीट बनाते हैं, कुछ यहाँ लिखते हैं, फिर कुछ यहाँ लिखते हैं, फिर कुछ यहाँ लिखते हैं, ऐसे ही खसरा होता है, एक रजिस्टर होता है, उसमें खाने बने होते हैं, कॉलम बने होते हैं। कितने कॉलम होते हैं? बिल्कुल सही, 22 खाने, 22 कॉलम होते हैं खसरे के अंदर। तो ध्यान रखोगे यहाँ से, खसरे में कितने खाने होते हैं, 22। 13 खाने किसमें होते हैं? 13 खाने बताएंगे जल्दी से, किसमें होते हैं? खतौनी में, बिल्कुल सही। तो खतौनी खसरे से छोटी होती है, उसमें 13 खाने होते हैं, खसरे में 22 खाने होते हैं। होता क्या है, खसरे के अंदर भी आपका जमीन से रिलेटेड जो बातें होती हैं, जमीन से रिलेटेड जो इम्पोर्टेंट चीजें होती हैं, डॉक्यूमेंट होता है, दस्तावेज जो होता है, वो कहलाता है आपका खसरा। और खतौनी भी वही होती है, ठीक, खतौनी भी वही होती है, रजिस्टर ही है आपका एक तरीके का खतौनी भी। खसरे बड़े होते हैं, 22 खाने होते हैं, ज्यादा इंफॉर्मेशन होती है, खतौनी छोटी होती है, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 5, पटवारी शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग या सर्वप्रथम प्रारंभ किसने किया था? तो कौन था इन चारों में से जिसने पटवारी शब्द को शुरू किया था? पटवारी का पेपर देने जा रहे हो, पटवारी शब्द किसने दिया? सबसे बेसिक क्वेश्चन है ये, तो आपको याद होगा ही होगा। आंसर बिल्कुल भैया वही शेरशाह सूरी, जो ग्रैंड ट्रंक रोड के लिए प्रसिद्ध है। एक तरफ इन्होंने चलाई जीटी रोड, एक तरफ लेकर के आते हैं ग्रैंड ट्रंक रोड बनाते हैं, और वहीं दूसरी तरफ गांव में या विलेज लेवल पर भूलेखों को मैनेज करने का या प्रबंधित करने का काम भी इन्हीं के कार्यकाल के दौरान हुआ था, शेरशाह सूरी के दौरान। ठीक है, चलो नेक्स्ट आते हैं क्वेश्चन नंबर 6 पर। भूलेख निरीक्षक कौन होता है? अब देखो, हाँ हालांकि थोड़ी सी टिपिकल हिंदी है पर समझ में आ रहा है अगर मतलब देखोगे तो। भूलेख निरीक्षक भूमि के जो भी आपके लेख हैं, यानी भूमि के बारे में जहां पर भी इंफॉर्मेशन लिखी गई है भूलेख, तो ऐसे लेख जहां पर भूमि के बारे में इंफॉर्मेशन लिखी गई है उनको निरीक्षक कौन होता है? एक होता है, देखो हमने क्या कहा कि लेखपाल क्या होता है, भूलेख बनाता है, तैयार करता है, उनका पूरा डॉक्यूमेंटेशन करता है। अब उसके डॉक्यूमेंट को देखता कौन है? तो देखता है राजस्व निरीक्षक, जिसे क्या कहते हैं, कानूनगो। तो कौन भूलेख निरीक्षक कौन करता है? भूलेखों का निरीक्षण करना। निरीक्षण कौन करता है भूलेखों का? कानूनगो करता है, राजस्व निरीक्षक करता है भूलेखों का निरीक्षण। ठीक, याद रखेंगे। छठवें क्वेश्चन का आंसर है ए। कौन करता है? राजस्व निरीक्षक करता है, कानूनगो करता है। ठीक, देखो सारे क्वेश्चन एक भी एक इंपॉर्टेंट है, जैसे बता रही हूँ बस रट के चले जाना। अगर कुछ भी ना याद आए तो, कुछ भी ना समझ में आए, कुछ भी ना कर पाओ तो बस रट के चले जाना। एक ना एक क्वेश्चन 100% फंसने वाला है। ठीक है, बिल्कुल फंसेगा। हर दिन जितने क्वेश्चन कराऊंगी सारे बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और उनमें से एक ना एक जरूर फंस के जाएगा। तो अगर मान के चलो आज से अभी चल रहा है तुम्हारा जनवरी, फरवरी, मार्च तक अगर लगातार मैंने क्वेश्चन कराए हैं ना और हर दिन 10 क्वेश्चन कराए हैं, तो कम से कम नहीं कम से कम 500 क्वेश्चन करा के तुम लोगों को भेजूंगी, जो जिससे कि 25 क्वेश्चन तो आराम से वहां पे लगेंगे। Gram Vikas वाला जो है आपका पोर्शन इतना बेहतर हो जाएगा कि आपको फिर चिंता करने की जरूरत नहीं होगी किसी भी बात की। ठीक, चलो now question number 7, किसके समय में पटवारी का नाम बदलकर लेखपाल कर दिया गया? तो पटवारी शब्द किसने दिया था? क्या देखा था अभी हमने? वही शेरशाह सूरी ने।
शेरशाह सूरी ने दिया। अब पटवारी भी पसंद नहीं आया तो क्या लेकर के आ गए, लेखपाल। अच्छा सा नहीं लग रहा था कुछ पटवारी, तो कहने लगे क्या, लेखपाल। लेखपाल। अब लेखपाल किसे नहीं अच्छा लग रहा था पटवारी शब्द, तो चौधरी चरण सिंह की जो सरकार थी। क्यों? क्योंकि भैया किसानों के बहुत बड़े नेता थे, तो उनके लिए पटवारी शब्द उन्हें अच्छा नहीं लगता था कि भाई किसानों का कम से कम जो भूमि का लेखा जोखा रखता है व्यक्ति, उस पोस्ट का नाम तो थोड़ा अच्छा सा होना चाहिए ना, ये क्या पटवारी सा नाम है, अच्छा नाम होना चाहिए। तो उन्होंने पढ़ा लिखा सा थोड़ा नाम रख दिया और क्या नाम कर दिया उसका, लेखपाल। तो कौन है? चौधरी चरण सिंह, जिनके समय पर पटवारी का नाम बदलकर क्या कर दिया गया, लेखपाल। काम वही है, क्या है, भूमि का, कृषि भूमि का लेखा जोखा रखना। ठीक, याद रखोगे ना, क्यों? क्योंकि किसानों के गुरु थे, किसानों के मसीहा थे, किसानों के मित्र थे चौधरी चरण सिंह। इसीलिए इन्हें लगा कि जो ऑफिसर या जो अधिकारी किसानों के कम से कम जमीन का लेखा जोखा करता है वो भी एक अच्छा नाम होना चाहिए, उसका सुंदर सा नाम होना चाहिए, तो लेखपाल कर दिया उसका नाम। ठीक है, चलो now question number 8, अब बहुत इंपॉर्टेंट है, एक लाठा में कितने इंच होते हैं? ठीक, अब आंसर बताओ जल्दी से इसका। पहले तो बिल्कुल सही, A is the correct answer, 99 inch होते हैं एक लाठा में। अब बात आती है भैया ये लाठा क्या है, अजीब सा शब्द है, कभी नहीं सुना इसको। अब मैंने क्या बताया, पटवारी या लेखपाल क्या करता है, भूमि का नापन करता है, गांव के क्षेत्र में भूमि वगैरह को नापता है, उसका लेखा जोखा करके रखता है। ठीक, अब नापने के लिए उसे कुछ तो चाहिए। आप अपने मान लो कोई चीज नाप रहे तो आप क्या लेते हैं, स्केल लेते हैं ना, स्केल लेते हैं, आपको एक पैमाने की जरूरत पड़ती है। तो लाठा भी क्या है, एक तरीके से एक तरीके का पैमाना है जिसे कई सारे इंचेस में डिवाइड कर दिया था, पूरा एक लाठा लेकर के चले जाते हैं। तो लाठा क्या है आपका, एक तरीके का पैमाना है जिसमें लगभग 99 इंच होते हैं, 99 इंच होते हैं। तो 99 इंच बराबर भी दिया जा सकता है क्या, 99 इंच बराबर एक लाठा। एक लाठा कितने के बराबर होता है, तो 99 इंच के बराबर होता है। ऐसी जो यूनिट्स है ना, ये आप बहुत याद रखिएगा, आपसे पूछी जाएंगी एग्जाम में। क्यों? क्योंकि भैया इसी का ही पेपर है, ठीक है, इसी बात का पेपर है, तो ये पूछी जाएंगी आपसे एग्जाम में, इसलिए इनको याद रखना, ठीक है। अब 99 तो इंच हो गए, अब कोई फिट में भी तो पूछ सकता है कि एक लाठा बराबर कितने फिट होते हैं। तो फिट में जो अगर कोई पूछ दे तो दे देना 8 फिट। कोई फिट में पूछ ले कि भैया एक लाठा बराबर कितने फिट होता है, 8 फिट 3 इंच, 8 फिट 3 इंच के बराबर होता है एक लाठा। तो अगर इंच में पूछा जाएगा तो 99 इंच, फिट में पूछ लिया जाए तो 8 फिट 3 इंच, याद रखोगे 8 फीट 3 इंच के बराबर होता है एक लाठा। लाठा क्या है, बेसिकली एक तरीके का पैमाना है जो जमीन को मापने के लिए इस्तेमाल किया जाता है, ठीक है।
अब आते हैं फिर से बिस्वा, बीघा तो सुना होगा, बीघा सुना होगा आपने। बिस्वा बीघा से भी छोटी यूनिट है, ये तो हमें समझ में आ रहा है। भूमि को नापने के लिए बीघा भी इस्तेमाल किया जाता है, बड़े बड़े क्षेत्र को नापने के लिए। कई बार बीघे में नहीं हो सकती किसी की जमीन, तो छोटी यूनिट क्या है उसकी, बिस्वा। अब बोला जा रहा है 20 बिस्वा, 20 बिस्वा को जब जोड़ते हैं तो कितने बीघा बनेगा, यानी कितने बीघे बराबर 20 बिस्वा, या 20 बिस्वे में कितना बीघा होता है। तो बहुत अच्छे से इसको याद रखेगा, एक बीघा होता है। यानी अगर बीघा में पूछ ले तो हमारा खेत कितना है, एक बीघा है, 2 बीघा है, 3 बीघा है, 4 बीघा है। बिस्वे में पूछ ले तो 20 बिस्वा है, 40 बिस्वा है, आपका ये 60 बिस्वा है, तो 60 बिस्वा बराबर कितना हो गया, 3 बीघा। तो 20 बिस्वा एक बीघे के बराबर होता है। 20 बिस्वा एक बीघे के बराबर, एक लाठा कितने इंच के बराबर, 99 इंच के बराबर। फिट में पूछ देगा तो 8 फीट 3 इंच के बराबर होता है। ठीक, याद रखोगे, बहुत इंपॉर्टेंट है, भूलना मत। ठीक है, कितने के बराबर होता है, 20 बिस्वा एक बीघे के बराबर होता है। अब गज में भी तो पूछ सकता है, कहीं कहीं पे गज में भी मेजर की जाती है आपकी जमीन। गज में पूछ ले 20 बिस्वा कितने के बराबर होता है, तो 3025 वर्ग गज के बराबर होता है। गज में भी नापते हैं। 20 बिस्वा बराबर एक बीघा और एक बीघा बराबर 20 बिस्वा, तो 20 बिस्वा बराबर 3025 वर्ग गज। 20 से याद रखो, 20 को यहाँ पे उल्टा कर दिया है, 2 0 और 3 और 5, तो 3025 वर्ग गज के बराबर होता है 20 बिस्वा। गज में पूछेगा तो इतना, 3025 वर्ग गज बराबर 20 बिस्वा या 3025 वर्ग गज बराबर 20 बिस्वा। ठीक है, चलो अब आखिरी क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 10, फटाफट से इसको आंसर करेंगे। शाहजहानी जरीब। अब अभी पहले क्वेश्चन का आंसर करो, फिर समझाऊंगी जरीब क्या होता है। बड़ी इंपॉर्टेंट और बहुत अच्छी चीज है जरीब। शाहजहानी जरीब की कुल लंबाई कितनी होती है? लंबाई पूछी गई है, कुल लंबाई शाहजहानी जरीब की कितनी होती है? कितनी होती है भैया, चलो जल्दी बताओ। बिल्कुल सही, 165 फीट का होता है शाहजहानी जरीब। कुल लंबाई कितनी होती है शाहजहानी जरीब की? 165 फीट होती है। अब देखो यहाँ से एक बात समझो कि जरीब क्या होता है। यहाँ से हमें दो चीजें समझने की जरूरत है। एक तो है जरीब यहाँ पे, फिर शाहजहानी जरीब। तो पहले देखो जरीब क्या होता है, जो भूभाग है यानी हमारी जो लैंड है उसका सर्वेक्षण करने के लिए हमें कोई पैमाना चाहिए। मैंने आपको जैसा बताया, हमें क्या चाहिए, पैमाना चाहिए, कोई ना कोई हमें मापक यंत्र चाहिए। तो जरीब क्या है, एक तरीके का यंत्र है, बहुत ज़रूरी यंत्र है जिससे भूमापन किया जाता है, लैंड को मेज़र किया जाता है। अब जरीब कई तरीके के हो सकते हैं, जैसे पैमाने कई तरीके के हो सकते हैं। हम लंबाई को फुट में भी नाप लेते हैं, लंबाई को मीटर में भी नाप लेते हैं, सेंटीमीटर में भी नाप लेते हैं, स्केल से भी नाप लेते हैं, फीते से भी नाप लेते हैं। तो फीता, स्केल, इंची टेप, ये सब क्या है, लंबाई मापने के यंत्र है। ठीक है, स्केल, फीता, इंची टेप या रस्सी भी ले लेते हैं, कई बार अपने हाथ से मार्क बना लेते हैं उस पर। ये सब क्या है, लंबाई नापने के यंत्र हैं। उसी तरीके से जमीन की जब लंबाई नापनी है हमें तो क्या इस्तेमाल होता है, जरीब। जरीब क्या है, एक यंत्र है। अब जैसे कि स्केल बहुत तरीके के हो सकते हैं, छोटा फुटा होता है, बड़ा फुटा होता है और बड़ा फुटा होता है, तो ऐसे फुट अलग अलग हो सकते हैं, स्केल अलग अलग हो सकते हैं, हमारे जो पैमाने होते हैं वो अलग अलग हो सकते हैं। ऐसे जरीब भी कई तरीके की हो सकती है। यहाँ पे दो जरीब ऐसी होती हैं जो बहुत इस्तेमाल की जाती हैं, एक तो शाहजहानी जरीब होता है और एक होता है गंटर जरीब। एक होती है गंटरी, सॉरी, एक होती है गंटरी जरीब और एक होती है शाहजहानी जरीब। तो गंटरी जरीब आपकी ब्रिटिश टाइम पे एक आपके ऑफिशियल हुआ करते थे जिनका नाम था गंटर। एक ब्रिटिश अधिकारी थे, उन्होंने इसको खोजा था, इस पैमाने को खोजा था, इसको लेकर के आए थे, इसलिए इसका नाम पड़ गया गंटरी जरीब। और दूसरी है शाहजहानी, तो आप मान सकते हैं शाहजहां के समय पे इससे ही मापन किया जाता था, इसलिए इसका नाम चल गया शाहजहानी जरीब। अब शाहजहानी जरीब की जो कुल लंबाई है वो तो 165 फीट होती है, आपने अभी अभी बताई, लेकिन जो गंटरी जरीब होती है इसकी कुल लंबाई अगर कभी पूछ ले तो ध्यान रखियो, ध्यान रखेंगे 132 जरीब फीट, एक तो 132 फीट, ठीक है। शाहजहानी जरीब की 165 फीट, गंटरी जरीब की 132 फीट। गंटरी जरीब किसके समय पर, ब्रिटिश काल के दौरान गंटर एक ऑफिशियल थे, उनके नाम पर आया गंटरी जरीब। शाहजहानी जरीब पहले से ही इस्तेमाल हो रही थी। क्या है, एक तरीके का पैमाना है, एक तरीके का यंत्र है जिसकी सहायता से भू अभिलेखों को या भूमि का नापन किया जाता है, भूमि को मापा जाता है। ठीक, अब देखो यहाँ पर जो शाहजहानी जरीब होती है, शाहजहानी जरीब में कितने इंच होते हैं, इंच पूछ ले, 9.9 इंच। कितने इंच, 9.9 इंच। वहीं गंटरी जरीब में इंच पूछ लेगा तो कितने इंच होते हैं गंटरी जरीब में, 7.92 इंच।
7 दशमलव, यानी गंटरी जो जरीब है वो छोटी है। इंच उसमें क्यों, 132 फीट है ना, उसमें 132 फीट है, छोटी है तो उसमें कम इंच होंगे, इसमें ज़्यादा इंच होते हैं। शाहजहानी जरीब थोड़ी और बड़ी होती है। बेसिकली इसमें क्या होता है ना, शाकल <coughs> जिसे हम बोलते हैं, शाकल जो होती है, जिसे गाय वगैरह को बांधते हैं गले में, शाकल कड़ियाँ जिसमें होती हैं, ऐसी कड़ियाँ होती हैं इन जरीब में, जिससे क्या होता है मेजरमेंट किया जाता है कि अच्छा 10 कड़ियाँ आ गई तो इतना हो गया, 20 कड़ियाँ आ गई तो इतना हो गया। तो इतनी लंबी लंबी ना कड़ी आपस में जोड़ के लोहे की बहुत लंबी लंबाई की जरीब बनाई जाती है। तो ये होती है आपकी जरीब। ठीक, चलो तो आज मैं इतने ही क्वेश्चन रखूंगी। ये रहे आपके आंसर्स, इनको Telegram ग्रुप पर आपको एज it is मिल जाएगा, इन्हें प्रैक्टिस ज़रूर कर लेना, इनमें से ही क्वेश्चन पूछे जाने वाले हैं। तो 25 नंबर का सवाल है भैया, हल्के में बिल्कुल मत लेना। और जुड़े रहेंगे civil academy के साथ में। अगर लेखपाल इस बार पार करना है, लेखपाल की तैयारी बेहतर तरीके से करना चाहते हैं, हर दिन क्वेश्चन की प्रैक्टिस कराई जाएगी, कोई पोर्शन नहीं छोड़ा जाएगा, चाहे जीएस हो, चाहे Gram Vikas हो, चाहे आपकी हिंदी हो। अभी हिंदी के भी क्वेश्चन कराऊंगी मैं, ऐसे ही 10 क्वेश्चन कराऊंगी, लोकोक्ति मुहावरे बिल्कुल याद करा दूंगी आपको, बस आप लोग बने रहिएगा, ठीक है। चलिए तो thank you so much. कल फिर 10 नए क्वेश्चन के साथ में आएंगे और इसके रिलेटेड काफ़ी सारी इन्फॉर्मेशन भी हम डिस्कस करेंगे। तब तक इन 10 क्वेश्चन को याद कर लेना बिल्कुल, ठीक। चलो thank you so much, have a nice day. हाँ, सेशन पसंद आया हो तो लाइक ज़रूर कर देना, शेयर ज़रूर कर देना और सब्सक्राइब कर लो भैया चैनल, जो लोग भी नए जुड़ रहे हो, ठीक। चलिए thank you so much.